नमस्कार, मैं रवि एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका अपना YouTube channel science Guru Ravi में। गाइज, आप सभी को पता है हम Excretory System अर्थात उत्सर्जन तंत्र के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कर रहे हैं। 42 नंबर तक हम क्वेश्चन कर चुके थे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 43 से। तो सबसे पहले आप चैप्टर का नाम लिख लीजिए Excretory System. Excretory System आज ये इस चैप्टर की अंतिम क्लास है। चार पांच क्वेश्चन बचे हुए हैं, आज ये चैप्टर समाप्त हो जाएगा। कल हम रेस्पिरेटरी सिस्टम वाला चैप्टर स्टार्ट करेंगे। चैप्टर का नाम क्या है भैया? Excretory System, उत्सर्जन तंत्र। 42 क्वेश्चन कर चुके थे, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 43 से, और ये 8 नंबर की क्लास है। इससे पहले कि 7 क्लास हो चुकी है जिसमें मैंने आपको 42 क्वेश्चन करवाए हैं। जितने भी क्वेश्चन करवाए हैं सभी क्वेश्चन आपसे रेलवे ग्रुप डी में, एनटीपीसी में, एलपी टेक्नीशियन में, आरआरबीजे में, आरपीएफ में पूछे गए क्वेश्चन है। प्रत्येक क्वेश्चन के नीचे एग्जाम का नाम लिखा गया है, डेट लिखी गई है और प्रत्येक क्वेश्चन को बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट के साथ में सिखाया है। ठीक है भैया, चलिए आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। ये रहा आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 43। देखिए भैया, ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 कहता है कि अल्ट्रा फिल्ट्रेशन संबंधित है। आपके ऑप्शंस है, ऑप्शन नंबर ए श्वसन से, ऑप्शन नंबर बी है उत्सर्जन से, ऑप्शन नंबर सी है पाचन से, ऑप्शन नंबर डी है कंकाल से। ये क्वेश्चन आपसे रेलवे ग्रुप डी में पूछा गया है 26/10/2018 को। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में बता दीजिए भैया इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। देखिए, आपकी जो kidney होती है ना, kidney, वो kidney जिस प्रक्रिया पर काम करती है उसे कहा जाता है अल्ट्राफिल्ट्रेशन। अल्ट्राफिल्ट्रेशन हिंदी में परानिस्पंदन कहा जाता है। और इसमें क्या किया जाता है या फिर निस्पंदन भी कहा जाता है भैया इस प्रक्रिया को। ठीक है, इसमें क्या होता है, इसमें ब्लड को फिल्टर किया जाता है, ब्लड को फिल्टर किया जाता है, ब्लड को छाना जाता है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि अल्ट्रा फिल्ट्रेशन संबंधित है, अब किससे संबंधित है? आप kidney के बारे में किस चैप्टर में पढ़ते हो भैया? श्वसन वाले चैप्टर में पढ़ते हो, श्वसन तंत्र में पढ़ते हो, या उत्सर्जन तंत्र में पढ़ते हो, या पाचन तंत्र में पढ़ते हो, या कंकाल तंत्र में पढ़ते हो? श्वसन तंत्र में फेफड़ों के बारे में पढ़ा जाता है, लंग्स के बारे में पढ़ा जाता है। उत्सर्जन तंत्र में kidney के बारे में पढ़ा जाता है। पाचन तंत्र में छोटे आंत, बड़े आंत, पेट, मुंह, दांत, जीभ, भोजन नली, इन सभी के बारे में पढ़ा जाता है। कंकाल तंत्र में हड्डियों के बारे में पढ़ा जाता है। इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, उत्सर्जन। वैसे तो अब तो ये चैप्टर का एंड है, तो अब तो ये अब सारी चीजें आपको आनी चाहिए। अगर आपने इस चैप्टर की थ्योरी नहीं पढ़ी है तो आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर पढ़ सकते हैं। ठीक है भैया, और इससे पहले की 7 क्लासें हो चुकी है, 7 क्लासें नहीं देखी है तो जनशताब्दी एक्सप्रेस बैच मैंने 1 फरवरी को स्टार्ट किया था।
सॉरी, जनशताब्दी एक्सप्रेस बैच मैंने एक फरवरी को स्टार्ट किया था, जिसमें मैं आपको बायोलॉजी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करवा रहा हूं चैप्टर वाइज। जो क्वेश्चन आपसे रेलवे ग्रुप डी में, एनटीपीसी में, एलपी टेक्नीशियन में, आरआरबी जेई में, आरपीएफ में पूछे गए हैं, वो सभी क्वेश्चन प्रत्येक चैप्टर के करवा रहा हूं। अभी लेटेस्ट एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सभी। इसलिए अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जनशताब्दी एक्सप्रेस बैच का, आप जाकर देख लीजिए, ठीक है। और इसी बैच में आपको इस चैप्टर के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, यानी कि जो पिछले क्वेश्चन है जिसमें पाँच सात क्लासें हुई है, जो फोर्टी टू क्वेश्चन है वो आपको मिल जाएंगे भैया, ठीक है, ओके। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चौवालीस की ओर। बहुत अच्छा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौवालीस। और लास्ट के हाँ दो तीन क्वेश्चन मिस मत करना भैया, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है जो अक्सर आपसे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है भाई, ओके। ले लिया आपने स्क्रीनशॉट, ओके। देखिए भैया ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर चौवालीस, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस कहता है कि उस विकल्प को चुने जो अन्य तीनों से अलग है। आपके ऑप्शंस है, option number A Nissl's granule, option number B है प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, और ऑप्शन नंबर सी है distal convoluted tubule, option number D है बोमेन्स कैप्सूल। और ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है आरआरबी ग्रुप डी में बारह ग्यारह दो हजार अट्ठारह को। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। इस क्वेश्चन के बारे में मैंने आपको बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट सिखाया है, मैंने आपको Nephron की संरचना बहुत अच्छे से पढ़ाई है। Nephron की संरचना के जितने भी भाग हैं और उन सभी भागों के कार्य मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ाए हैं। तो इस क्वेश्चन को आप देखते ही इसका आंसर कर सकते हो। ये क्वेश्चन आपसे आरआरबी ग्रुप डी में बारह ग्यारह दो हजार अट्ठारह को पूछा गया है। बताइए राइट आंसर क्या होगा। कौन कौन है भैया तीनों से अलग? भाई इनमें से तीन ऑप्शन ऐसे हैं जिनका संबंध आपस में है किसी न किसी चीज से, लेकिन एक ऑप्शन ऐसा है जो भैया इन तीनों से अलग है। आपको उस विकल्प का चयन करना है जो तीनों से अलग है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस स्पष्ट रूप से कह रहा है कि उस विकल्प को चुने जो अन्य तीनों से अलग है। आपका राइट आंसर होगा भैया ऑप्शन नंबर ए। जब आप Nephron की संरचना पढ़ते हो तो Nephron की संरचना में कौन कौन से भाग आते हैं, तो आपको पता है बोमेन्स कैप्सूल आता है भाई, बोमेन्स कैप्सूल आता है, बोमेन का संपुट आता है, ग्लोमेरुलस फिल्टर आता है, पीसीटी आता है। पीसीटी की फुल फॉर्म मैंने आपको क्या बताई थी, प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। डीसीटी आता है, डीसीटी की फुल फॉर्म मैंने आपको क्या बताई थी, डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। इसके अलावा मैंने आपको क्या बताया था, लूप ऑफ हेनले।
इसके अलावा मैंने आपको और क्या बताया था, इसके अलावा मैंने आपको कलेक्टिंग डक्ट पढ़ाया था, याद आ रहा है कुछ? डिसेंडिंग लिम्ब, असेंडिंग लिम्ब, ये सारी चीजें मैंने आपको पढ़ाई थी। तो ये Nephron की संरचना के ये सभी भाग है भैया। भाई कप के समान आपको जो संरचना दिखाई देती है Nephron की संरचना में, वो बोमेन्स कैप्सूल है, वो बोमेन का संपुट है। इसमें नेचुरल रूप से फिल्टर लगे होते हैं जिन्हें ग्लोमेरुलस फिल्टर कहा जाता है, जो ब्लड को फिल्टर करने का काम करते हैं। पीसीटी है, पीसीटी क्या करती है, ग्लूकोज और एमिनो एसिड का एब्जॉर्प्शन करती है और उसमें H प्लस आयन त्याग देती है बचा हुआ भाग में। मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया था। डीसीटी में किसी भी प्रकार की चीजों का अवशोषण नहीं होता है, डिसेंडिंग और असेंडिंग लिम्ब में होता है। डिसेंडिंग लिम्ब उतरती हुई नली जो होती है उसमें पानी का पुनः एब्जॉर्प्शन होता है, और जो असेंडिंग लिम्ब है, जो चढ़ती हुई नली है, उसमें क्या होता है, उसमें भैया विटामिन्स का, NaCl का, मिनरल्स का, आयन्स का एब्जॉर्प्शन होता है। और कलेक्टिंग डक्ट में क्या होता है, जो यूरिन होता है वो कुछ समय के लिए इकट्ठा होता है। लूप ऑफ हेनले, यू आकार की जो संरचना आपको झूले के समान जो संरचना दिखाई देती है उसे कहा जाता है भैया लूप ऑफ हेनले, हेनले का झूला। तो इनमें से तीन ऑप्शन है भैया। देखो, एक रहा बोमेन्स कैप्सूल जो मैंने आपको यहाँ पे लिखवा दिया, एक है डीसीटी डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल ये रहा, एक है पीसीटी प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। और भैया नेजल्स ग्रेन्यूल्स के बारे में हम इसमें नहीं पढ़ते, ये हम न्यूरॉन की संरचना में पढ़ते हैं, तंत्रिका कोशिका की जो संरचना है उसमें पढ़ते हैं, तंत्रिका तंत्र वाले चैप्टर में। ये क्वेश्चन पूछा गया है अभी आपसे आरआरबी ग्रुप डी में बारह ग्यारह दो हजार अट्ठारह, सिंपल क्वेश्चन है। और इस प्रकार के क्वेश्चन अक्सर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि निम्न में से कौन सा उत्सर्जन, उत्सर्जन तंत्र का भाग है, या निम्न में से कौन सा उत्सर्जन तंत्र का भाग नहीं है, या फिर इस प्रकार के क्वेश्चन पूछ ले जाएंगे कुछ विकल्प को चुने जो तीनों से अलग है। ऐसे क्वेश्चन अक्सर आपसे पूछे जाते हैं, तो इनके बारे में आपको पता होना जरूरी है भैया। किसी भी चैप्टर को पढ़ो, बहुत अच्छे से पढ़ो, छोटी से छोटी चीज से लेकर के बड़ी से बड़ी चीज तक। अगर आप एक बार बहुत अच्छे से किसी चैप्टर को पढ़ लेते हैं तो फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फिर रटने की जरूरत नहीं है, अपने आप वो सारी चीजें आपको क्लियर हो जाती है भैया। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर चौवालीस क्लियर हुआ, ओके। चलते हैं भाई क्वेश्चन नंबर पैंतालीस की ओर, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चले भैया, ओके। देखिए भैया, ये रहा आपके स्क्रीन के सामने क्वेश्चन नंबर पैंतालीस। बताइए, क्वेश्चन को पढ़ो और इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। मानवों में जो वृक्काणु होते हैं उनका कार्य निम्न में से क्या है? पहले तो मुझे ये बताओ, वृक्काणु कहा किसे जाता है, किसे कहा जाता है वृक्काणु? भैया Nephron को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? Nephron को। आप सभी को पता है जो kidney होती है, इस kidney की कोशिका क्या है, इस kidney की सेल क्या है? Nephron है। इस Nephron को kidney की सबसे छोटी इकाई भी कहा जाता है, kidney की कोशिका भी कहा जाता है, kidney की क्रियात्मक और संरचनात्मक इकाई भी कहा जाता है। जो कार्य kidney करता है वही कार्य Nephron करता है। kidney का काम क्या है? ब्लड को फिल्टर करना। तो आपकी kidney में जो kidney की सॉरी, आपकी kidney का कार्य क्या है? ब्लड को फिल्टर करना, ब्लड को छानना। तो kidney का जो कार्य है वो kidney की कोशिका करती है, और kidney की कोशिका क्या है? Nephron है। अब kidney का काम क्या है? ब्लड को छान करके उसमें जो अपशिष्ट पदार्थ है उन्हें अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालना, शरीर का शरीर से उत्सर्जन करना उन अपशिष्ट पदार्थों को। तो Nephron में क्या होता है? वही ब्लड फिल्टर होता है, वो यूरिन का निर्माण होता है। यूरिन में बहुत सारे अपशिष्ट पदार्थ होते हैं जैसे कि urea, ammonia, uric acid, creatinine, इन सभी अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकाला जाता है। इतना तो आप सभी को पता है, किसी को कोई प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। तो आपके ऑप्शन ये है भैया, ऑप्शन नंबर है पोषण। क्या पोषण काम है क्या? दूसरा है उत्सर्जन, तीसरा है परिवहन, चौथा है शोषण। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा भैया ऑप्शन नंबर बी उत्सर्जन। Nephron का काम क्या है? अरे भैया जो कार्य kidney का है वही kidney की कोशिका का है। kidney की कोशिका क्या है? Nephron है। तो इसका भी भैया अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालना इसका मुख्य कार्य है। अरे भाई ब्लड को फिल्टर करेगा तभी तो यूरिन का निर्माण होगा। यूरिन का निर्माण आपकी kidney में होता है, और kidney में कहाँ होता है? kidney की कोशिकाओं में होता है। और इस यूरिन के साथ में जितने भी अपशिष्ट पदार्थ है जैसे कि urea, uric acid, creatinine, ammonia, वो सभी यूरिन की सहायता से हमारे शरीर से बाहर निकल जाते हैं। तो इनका मुख्य कार्य क्या हो गया? ऑप्शन नंबर बी उत्सर्जन। ठीक है भैया, किसी को कोई प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्वेश्चन नंबर छियालीस की ओर चलते हैं। चले भैया, ओके। देखिए भैया ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 46 यानी कि छियालीस। इनमें से कौन सा अंग उत्सर्जन तंत्र से संबंधित नहीं है? आपके ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए कोरोनरी धमनी, ऑप्शन नंबर बी है रीनल धमनी, ऑप्शन नंबर सी है रीनल शिरा, ऑप्शन नंबर डी है गुर्दे की धमनी। और ये क्वेश्चन आपसे आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया है पंद्रह ग्यारह दो हजार अट्ठारह को। सिंपल सी बात है, रीनल जो धमनी होती है वो kidney के पास ब्लड को छनने के लिए लेकर के आती है। रीनल जो शिरा होता है वो भैया क्या करता है, आपकी kidney से छना हुआ ब्लड वापस शरीर के अंगों तक लेकर के जाता है। <coughs> इतनी बात क्लियर है? तो रीनल धमनी और रीनल शिरा, गुर्दे की धमनी इस रीनल धमनी को ही कहा जाता है। तो ये तीनों उत्सर्जन तंत्र के भाग है। कोरोनरी जो धमनी होती है वो आपके हृदय तक ऑक्सीजन युक्त रुधिर को ले जाती है। मैं आपको इससे संबंधित पहले भी क्वेश्चन करवा चुका भैया, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे आरआरबी ग्रुप डी में पंद्रह ग्यारह दो हज़ार अठारह को पूछा गया है। लास्ट क्वेश्चन हो रहा, उसका आंसर आपको देना है, उसके बाद में क्लास समाप्त हो जाएगी। छोटी सी क्लास है, मैंने आपसे कल भी कहा था कि भैया ये छोटी सी क्लास होने वाली है, दस से बारह मिनट की, ज़्यादा से ज़्यादा कितना बारह मिनट तो हो चुका है, एक क्वेश्चन और है तो करवाऊंगा आपको तो दो तीन मिनट उसमें लग जाएगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चलिए भैया, ओके। देखिए भैया ये रहा आज का अंतिम क्वेश्चन और इस चैप्टर का अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस।
इस चैप्टर में मैंने आपको जितने भी क्वेश्चन करवाए हैं वो सभी लेटेस्ट एग्जाम के क्वेश्चन है, चाहे वो ग्रुप डी हो, एनटीपीसी हो, एएलपी टेक्नीशियन हो, आरआरबी जे हो या फिर आरपीएफ हो। अगर आप टोटल ये सैंतालीस क्वेश्चन पढ़ लेते हैं मेरे, तो साथ ही साथ में आपकी थ्योरी कंप्लीट हो जाएगी और जितने भी क्वेश्चन जिस तरीके से एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछता है वो सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाएगी। मैंने आपको प्रत्येक क्वेश्चन को बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट के साथ में करवाए हैं भैया, और सिर्फ इसी चैप्टर को नहीं, मैंने बाकी के जितने भी चैप्टर करवा रखे हैं इस जनशताब्दी एक्सप्रेस बैच में, वो सभी चैप्टर मैंने आपको बहुत अच्छे से करवाए। हो सकता है हमें पढ़ाने का इतना एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन जो कंटेंट उपलब्ध कराया है वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भैया, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थ्योरी पढ़ लीजिए और फिर ये क्वेश्चन कर लीजिए, गारंटी है आपका सिंगल क्वेश्चन भी नहीं छूटेगा बायोलॉजी से। किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अरे सिर्फ रेलवे वाले बच्चों के लिए नहीं है ये बैच, ये सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी है। आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हो, सभी परीक्षाओं के लिए। मैं आपसे ये कहता हूं कि आप विश्वास मत करो हमारे ऊपर, लेकिन एक बार हमारी थ्योरी पढ़ लीजिए और थ्योरी पढ़ने के बाद में ये जो मैंने क्वेश्चन करवाए हैं आपको, ये क्वेश्चन आप कर लीजिए। फिर आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उस एग्जाम के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठा करके देख लेना भैया, अगर सिंगल क्वेश्चन भी बाहर निकल जाए तो मेरी गारंटी है। एक कैल्शियम ऑक्सलेट वाला क्वेश्चन है वो मैंने नहीं करवाया आपको, मैं कम्युनिटी पोस्ट में डाल दूंगा भैया। पत्थरी वाला क्वेश्चन, kidney स्टोन जिसे कहते हैं, वो कैल्शियम ऑक्सलेट के कारण होता है। लेकिन मैंने सारे क्वेश्चन करवाए हैं आपको, और थ्योरी में मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ा रखा है। उत्सर्जन तंत्र से संबंधित जो बीमारियां उन बीमारियों के बारे में मैंने आपको बहुत अच्छे से थ्योरी में पढ़ा रखा है, लेकिन वहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे गए हैं। जो जो क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं मैंने यहाँ पर वही क्वेश्चन आपसे करवाए हैं रेलवे में। लेकिन थ्योरी पढ़ने के बाद में और ये चैप्टर के जो क्वेश्चन करने के बाद में, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करने के बाद में आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ये गारंटी है। और सिर्फ इसी चैप्टर को नहीं, हमने प्रत्येक चैप्टर को इसी तरीके से पढ़ाया है। इसलिए कहता हूँ आप चैनल पर जाइए, प्लेलिस्ट में जाकर चेकआउट करिए, मैंने बहुत सारे चैप्टरों की थ्योरी पढ़ा रखी है, बायोलॉजी बायोलॉजी के अलावा सभी चैप्टरों की थ्योरी पढ़ा रखी है और सभी चैप्टरों के एमसीक्यू क्वेश्चन करवा रखे हैं। जिस चैप्टर के नहीं करवा रखे हैं वो भैया मैं करवा रहा हूँ इस बैच में, आपके एग्जाम से पहले मैं कंप्लीट करवा दूंगा। पहले तो मेरा ये विचार था कि एक अलग से चैनल बनाता हूँ, उस पर आपका previous year question plus theory वाला बैच स्टार्ट करता हूँ। फिर मैंने सोचा कि जब इसको इतना ही बढ़ा दिया तो इसको क्यों छोड़ना है, इसी पे स्टार्ट करते हैं। तो अब रेगुलर क्लास आया करेगी भैया, और आ रही है रेगुलर क्लास तो, लेकिन अब सीरीज वाइज चल रहे हैं। बीच में छोटी छोटी वीडियो पहले मैं डाल देता था, लेकिन अब नहीं डालूंगा, ठीक है। तो रेलवे वाले बच्चों के लिए प्लेलिस्ट तैयार हो जाएगी, आप इस पर देख लीजिए भैया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आपका कोई डाउट रहता है, कोई चैप्टर कमज़ोर है तो मुझे बता दीजिए, मैं आपको साथ ही साथ में वो चैप्टर भी करवा दूंगा भैया। वैसे मैंने करवा रखे हैं सारे चैप्टर, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। मैंने आपको एनिमल टिश्यू वाला चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़ाया है।
इसका राइट आंसर क्या होगा आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और अगर आपने एनिमल टिश्यू वाला चैप्टर नहीं पढ़ा है तो जाकर के पढ़ लेना, उसमें मैंने आपको एपिथेलियल टिश्यू के बारे में, कनेक्टिव टिश्यू के बारे में, मस्कुलर टिश्यू के बारे में, न्यूरल टिश्यू यानी नर्वस टिश्यू के बारे में, सभी चीज़ों के बारे में बता रखा है, सभी के भाग भी पढ़ा रखे हैं, सारी चीज़ें बता रखी है। ठीक है भैया, तो चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हो, अगर आपको बायोलॉजी पढ़नी है तो इस यूट्यूब चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट अच्छे कंटेंट के साथ आपको बायोलॉजी मिलेगी। बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, जैसे ही हम वीडियो अपलोड करें तुरंत आपके पास पहुंच जाए। कल नए चैप्टर की शुरुआत करेंगे। चैप्टर का नाम होगा रेस्पिरेटरी सिस्टम अर्थात श्वसन तंत्र। श्वसन तंत्र से रेलवे में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं रेलवे के सभी परीक्षाओं में, वो सभी क्वेश्चन मैं आपके सामने लेके आने वाला हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम। और इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताना। बाय बाय, स्क्रीनशॉट ले लीजिए।